देखिए, प्रधानमंत्री किसान Samman Nidhi Yojana की अगली किस्त है वो 27 जुलाई 2023 को माननीय प्रधानमंत्री जी जारी कर रही हैं। यानी किस्त जारी होने में अभी कुछ ही समय बाकी है और यह किस्त प्राप्त करने के लिए सभी किसानों के लिए बहुत महत्वपूर्ण है कि इस योजना की जुड़े सभी स्टेटस जरूर चेक कर लें। अब इसमें सबसे पहला स्टेटस होता है Payment यानी Installment स्टेटस, उसमें क्या क्या अपडेट अभी चल रहे हैं। दूसरा है पात्रता और अपात्रता का स्टेटस है। तीसरा है PFMS बैंक स्टेटस, अगर आपके बैंक खाते में आधार लिंक है, सब कुछ सही है, फॉर्म भी बिल्कुल सही है, स्टेटस भी सही है, लेकिन अगर आपका pm kisan योजना का PFMS बैंक यानी जो गवर्नमेंट पैसा भेजती है पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम के द्वारा, अगर वो आपका एक्सेप्ट नहीं है, वो एक्सेप्ट बहुत से किसानों का है, बहुत से किसानों का रिजेक्ट है, बहुत से किसानों का पेंडिंग है, क्योंकि अब ये सरकार है वो आधार बेस पैसा दे रही है, इसके लिए ये स्टेटस बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण भी हो चुका है। अब आपका गवर्नमेंट फंड स्टेटस है, यानी अब किस्त जारी करने से पहले आपको एक FTO fund transfer order status भी मिलता है और Dbt यानी आपके बैंक खाते में Dbt ऑप्शन का इनेबल है या फिर नहीं है, NPCI बैंक खाते में यानी आधार के साथ लिंक है या फिर नहीं है, यानी national payment corporation of India, यानी ये सभी जो स्टेटस हैं वो अगर आपको pm kisan योजना की किस्त दिलाने के लिए सभी सही हैं, यस हैं, तो फिर आप pm kisan के लिए पात्र किसान हैं। आपको जो 27 जुलाई वाली किस्त है वो पक्का मिलेगी, 100% मिलेगी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और जो आपका कोई भी अपडेट है वो हमें टेलीग्राम पर भेज सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया। धन्यवाद। तो चलिए सबसे पहला स्टेटस हम Installment स्टेटस चेक कर लेते हैं। इसके लिए आपको गूगल में जाकर सर्च करना है pmkisan gov.in, ये गूगल पर आपकी साइट खुल जाएगी। अब यहाँ पर ऊपर ही पर लिखा हुआ कि 27 जुलाई को किस्त आ रही है, तो किस्त आने में कुछ समय बाकी है। जल्दी से अपना Payment स्टेटस और अपना बैंक स्टेटस, अपना Dbt स्टेटस, अपना Installment स्टेटस चेक कर लीजिएगा और अगली किस्त का पता लगा लीजिएगा। वैसे तो किसानों को पता चल जाता है, लेकिन हम pm kisan योजना की सभी स्टेटस इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप चेक करने का तरीका बता देते हैं। तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालना होगा। अब कुछ कुछ किसानों के पास रजिस्ट्रेशन नंबर नहीं है तो यहाँ पर एक ऑप्शन है now your registration number, जैसा कि आप देख सकते हैं पीछे दिखाया गया है। यहाँ से इस पर आप क्लिक करके अपने रजिस्ट्रेशन नंबर निकाल सकते हैं। तो हमारे पास रजिस्ट्रेशन नंबर है तो मैं दर्ज कर लेता हूँ। अब स्टेटस ओपन होने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर कल के दिन यानी 22 तारीख को स्टेटस अपडेट हुआ है। अभी हम वीडियो बना रहे हैं तो 24 तारीख है, यानी एक दिन पहले का स्टेटस अपडेट हुआ हमें मिला है, यानी एक दिन पहले की डाटा यहाँ पर थीम अपडेट हुई है, तो आपका स्टेटस यहाँ पर न्यू मिल जाएगा। तो यहाँ पर सबसे पहले पर्सनल इन्फॉर्मेशन है, ये आप चेक कर लेना कि आपकी आधार कार्ड वाली मिल रही है या फिर नहीं है। आपका एड्रेस, आपके गार्जियन नेम, आपके जो फादर पति का नेम या फिर आपका खुद का नेम, आपका जेंडर वगैरह यहाँ पर चेक कर लेना, आपके मोबाइल नंबर चेक कर लेना। यहाँ पर सभी आधार बेस है, इसका मतलब है कि आप pm kisan योजना की डिटेल है वो आपकी आधार बेस हो चुकी है।
अब दूसरा स्टेटस यहाँ पर मिलता है Eligibility स्टेटस, PM kisan योजना के लिए पात्रता स्टेटस है। यहाँ पर आपकी land seeding, e K Y C, Aadhaar bank seeding, ये आपकी यस होनी चाहिए। अगर यहाँ पर आपका आधार बैंक यस है, फिर भी मैं आपको बता दूं PM kisan योजना के लिए आधार बैंक स्टेटस यस है, लेकिन आपका लास्ट बार कब एक्सेप्ट हुआ था, उसके साथ साथ आपका जो आधार किस बैंक के साथ लिंक है, अगर उसे अभी अपडेट कर लेते हैं तो यहाँ पर जो स्टेटस है वो लाइव स्टेटस नहीं होता। इसके लिए ये जो आधार बैंक और PFMS बैंक है, ये दोनों स्टेटस अलग अलग ज़रूर चेक करना, क्योंकि ये डाटा लगभग पंद्रह दिन या फिर बीस दिन अपडेट नहीं होती है। अगर आप बैंक में जाकर कोई एक्टिविटी कर लेते हैं जिसकी वजह से आपका या तो अकाउंट डिसेबल हो जाता है, ब्लॉक हो जाता है, या फिर कोई NPCI अदर बैंक में लिंक कर लेते हैं। बहुत से ऐसे ऑप्शन होते हैं जिसकी वजह से आपका जो आधार बैंक यहाँ पर सही है फिर भी आपका गलत हो सकता है। अब यहाँ पर अगला स्टेटस है Installment स्टेटस, जिसकी चर्चाएं बहुत ज़्यादा होती है। यहाँ पर आपका फंड ऑर्डर, ये आप देख सकते हैं, ये सरकार की तरफ से ये होना चाहिए। ये स्टेटस में आपको सही किसान का स्टेटस दिखा रहा हूँ, इस किसान की कोई भी समस्या नहीं है। और इसका Installment स्टेटस में RFT sign by state है। सबसे पहले किस्त जारी नहीं होती है उस समय खाली रहता है। जब किस्त का समय नज़दीक आता है, राज्य सरकार जांच करता है, उस समय यहाँ पर वेटिंग फॉर अप्रूवल, उसके बाद आरएफटी साइन बाय स्टेट है। और जैसे ही किस्त जारी होती है उस समय Payment प्रोसीड, और किस्त जारी होने के कुछ दिन बाद Payment डन दिखाने लग जाता है। ये एक स्टेटस का अपडेट मैं आपको बता रहा हूँ। और फंड ऑर्डर का मतलब आप समझ सकते हैं, यहाँ पर एफटीओ फंड ट्रांसफर ऑर्डर जो गवर्नमेंट की तरफ से किस्त जारी होने से पहले या फिर किस्त जारी होते समय रिलीज किया जाता है। अब आपको सबसे पहले चेक करना है PM kisan योजना का PFMS बैंक स्टेटस, यानी पब्लिक फाइनेंशियल मैनेजमेंट सिस्टम का जो स्टेटस है। इसके लिए आपको गूगल में जाकर सर्च करना है now your PFMS bank status in PM Kisan Yojana. आगे आप Mahi info नाम और लगा देना, जैसा कि यहाँ पर मैं लगा देता हूँ। अब इस तरह से आपको नाम डालना है, now your PFMS bank status check Mahi info, ये आगे आप सर्च कर लेना Mahi info नाम लगा के, तो ऊपर ही ऊपर आपको साइड मिल जाएगी now your PFMS bank status है। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा अपने PM kisan योजना की बैंक स्टेटस चेक करने का और रजिस्ट्रेशन नंबर डालने का। तो नीचे की तरफ आना है, यहाँ पर दी गई है, इसे ध्यान से पढ़ें। और उसके बाद नीचे यहाँ पर आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर डालने का ऑप्शन है, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालें और सबमिट करके अपना स्टेटस चेक करें। स्टेटस चेक करने पर आपको पता चलेगा कि आपकी डाटा एक्सेप्ट है, रिजेक्ट है या फिर पेंडिंग है। इन तीनों स्थिति में चेक कर लेना, अगर एक्सेप्ट है तो पैसा मिलेगा। अब दूसरा स्टेटस है Aadhaar bank status check my info. आप सर्च करोगे तो आपके बैंक खाते में कौन से बैंक खाते में आधार लिंक है, कब लिंक हुआ था, एक्टिव है, इनएक्टिव है, Dbt का ऑप्शन चालू है या फिर नहीं है, वो यहाँ पर आपको पता लगेगा। तो यहाँ पर आपको Aadhaar bank status check my info नाम डालकर सर्च करना है। सर्च करते ही ऊपर ही ऊपर आपको पेज मिलेगा, यहाँ से आप चेक कर सकते हैं या फिर यहाँ पर आपको mahiinfo.in यहाँ से चेक कर सकते हैं। यहाँ पर आपका कौन से बैंक खाते में आधार लिंक है, कब लिंक हुआ था, कौन सी तारीख को लिंक हुआ था, ये सभी डाटा मिल जाएगी। तो इस तरह से आप सारी जानकारी पता लगा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना। और इन अगर सभी स्टेटस में आपकी डाटा सही पाई जाती है, सही स्टेटस मिलता है सभी का, तो आपको PM kisan की किस्त हंड्रेड परसेंट मिलेगी। धन्यवाद।